Hello students, welcome to our YouTube channel the tuition corner. इसमें आपको मैं 43 ENTRIES तक कंप्लीट करा चुका हूं और आज ये जनरल एंट्री का थर्ड लेक्चर है और इसमें आज हम कुछ और जो इम्पोर्टेंट एंट्री है वो करेंगे, कुछ डिफरेंट एंट्री। जैसे कि पहली एंट्री है purchase goods from Henry for 50,000 at 10% trade discount and 4% cash discount and paid 60% amount by cheque. तो टोटल अमाउंट बच्चों यहाँ पे 50,000 है। 50,000 का जो ट्रेड डिस्काउंट है, सबसे पहले आप ट्रेड डिस्काउंट माइनस करेंगे, तो मैं टीडी लिख लेता हूँ शॉर्ट में, जो कि 10% है, 5,000 माइनस करने के बाद 45,000 आता है। कैश डिस्काउंट जो दिया जाता है वो कैश अमाउंट पर या बैंक वाले अमाउंट पर दिया जाता है, मीन्स जो कैश से रिलेटेड होते हैं। तो इसमें क्या है, 60% अमाउंट हमने चेक से दिया, तो आपको करना होगा 45,000 का 60%, और 45,000 का 60% आता है आपका 27,000। तो आप यहाँ लिखेंगे 27,000, और ये 27,000 जो आया है चेक से आया है, तो चेक में आप लिखेंगे बैंक, चेक में आपको शो करना है बैंक। इस पर डिस्काउंट होगा, यानी कि 27,000 का 4% डिस्काउंट है, तो 27,000 का 4% आता है आपका 1080। ये 1080 डिस्काउंट है। और इसके बाद 27,000 में से 1080 माइनस करने के बाद वो बचता है 25,920। तो ये आप बैंक में लिखेंगे। अब एंट्री फाइनली क्या हो जाती है जब परचेज करते हैं, तो रूल्स तो मैं आपको बता चुका हूं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। परचेज अकाउंट डेबिट 45,000, 45,000 तो आपके परचेज में आ गए। उसके बाद इस 45,000 का बाकी जो 40% है, 45,000 का 40% जो आता है 18,000, ये क्रेडिट ट्रांजैक्शन है, ये आपकी क्रेडिट ट्रांजैक्शन है, उधार वाली ट्रांजैक्शन है। तो 18,000 ये आपके क्रेडिट वाले हो गए। तो एंट्री बनती है purchase account debit 45,000 to bank 25,920 to discount 1,080 और टू हेनरी 18,000। इस तरीके से बच्चों आपकी ये फर्स्ट एंट्री कंप्लीट होती है। इसके बाद <coughs> नेक्स्ट एंट्री आती है। नेक्स्ट में लिखा है Purchase goods from Amit 2 lakh at terms 5% cash discount and 20% trade discount, paid 3/4 of the amount in cash at the time of purchase. अब यहाँ पे क्या सबसे पहले आप लिखेंगे इसमें 2 लाख, इसका सबसे पहले आपको टीडी माइनस करना है क्योंकि ट्रेड डिस्काउंट की कोई एंट्री नहीं होती, और जो ट्रेड डिस्काउंट आपको दिया है यहाँ पर वो 20% है, तो 2 लाख का 20% होता है 40,000, माइनस करने के बाद 160, 1,60,000। उस 1,60,000 में से जो 3/4 है वो कैश में आ गया, तो इसका 3/4 कितना होगा भाई, 1,60,000 का 3/4 करना है आपको, जो आता है आपका 1,20,000। और जो डिस्काउंट दिया जाएगा वो आप 1,20,000 पर दोगे, तो बाकी कितना बचता है, बाकी बचता है 40,000। मीन्स कि 3/4 तो यहाँ पर आ गया जो कैश में है, और बाकी आपका 1/4 जो रिमेनिंग बचा वो 40,000 आपका क्रेडिट वाला है। अब यहाँ पे परचेज किससे कर रहे हैं, अमित से, तो ये क्रेडिट ट्रांजैक्शन हो गई अमित से, 40,000 आ गए। इस 1,20,000 पर डिस्काउंट दिया जाएगा, कैश डिस्काउंट जो दिया है 5%, तो वो आता है आपका 6,000, यानी ये 6,000 हमारा डिस्काउंट है। अब 1,20,000 में से 6,000 माइनस करेंगे और बचता है 1,14,000, और ये पेमेंट की गई है आपके कैश में, तो ये कैश वाला अमाउंट है। अगर चेक से किया जाएगा तो बैंक लिखेंगे, और अगर कैश है तो कैश लिखेंगे। अब यहाँ पे आप परचेज कर रहे हैं तो आप करेंगे परचेज अकाउंट डेबिट 1,60,000 to cash account 1,14,000 to discount 6,000 रुपये और टू अमित 40,000, क्योंकि ये क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। <coughs> तो इसलिए ये आपकी एंट्री कंप्लीट होती है बच्चों यहाँ पर 45 नंबर। अब इसमें करते हैं 46 नंबर एंट्री। नेक्स्ट एंट्री आपकी <coughs> 46 नंबर एंट्री, और ये इंपॉर्टेंट एंट्री है। इसमें क्या है डिफरेंट कि sold goods to X at the list price 50,000 less 20% trade discount and 4% cash discount. Condition है if the payment is made within 7 days, अगर 7 दिन के अंदर पेमेंट कर दिया तो डिस्काउंट मिलेगा, कैश डिस्काउंट। 75% payment is receive by cheque on 23 जनवरी, यानी कि 7 दिन के अंदर उसने पेमेंट कर दिया 75% का। तो सबसे पहले आप इसमें क्या लिखेंगे, 18 जनवरी लिख रखा है मैंने यहाँ पे 18 जनवरी। अब यहाँ पे ट्रेड टोटल अमाउंट है 50,000 और सबसे पहले ट्रेड डिस्काउंट माइनस होगा, जो टीडी दिया है आपको वो दिया है ट्वेंटी परसेंट। तो पचास हज़ार का ट्वेंटी परसेंट कितना होगा? दस हज़ार, बचते हैं चालीस हज़ार। तो सबसे पहले नंबर पे आप एंट्री कर दोगे ये वाली, यानी कि एक्स डेबिट टू सेल चालीस हज़ार रुपये। उसके बाद कंडीशन क्या है कि फोर परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा अगर पेमेंट सात दिन के अंदर हो जाता है। तो पेमेंट कब कर देता है? सेवेंटी फाइव परसेंट का पेमेंट वो कर देता है तेईस जनवरी को, जो कि सेवन डेज के विद इन आ जाता है। <coughs> तो ट्वेंटी थ्री में किस तरीके से होगा? इसका, इसका करना है सेवेंटी फाइव परसेंट, तो फोर्टी थाउजेंड का सेवेंटी फाइव परसेंट आप करेंगे वो आता है तीस हज़ार रुपये। और ये आया आपका चेक से, तो मीन्स आप बैंक लिखेंगे यहाँ पर। अब इसका डिस्काउंट कितना है, इस पर आपको कैश डिस्काउंट दिया है चार परसेंट है भाई, तो चार परसेंट होता है इसका ट्वेल्व हंड्रेड हो जाएगा डिस्काउंट है। फिर आप क्या करेंगे, थर्टी थाउजेंड में से ट्वेल्व हंड्रेड माइनस करोगे तो ये बच जाएगा अट्ठाईस हज़ार आठ सौ, और ये बैंक लिखेंगे आप। तो एंट्री बन जाती है आपकी यहाँ पर bank account debit, bank account debit twenty eight eight hundred, discount account debit, discount bank account debit है तो डिस्काउंट भी डेबिट होगा, कैश अकाउंट डेबिट है तो डिस्काउंट भी डेबिट होगा। तो यहाँ लिखेंगे bank account debit twenty eight eight hundred, discount account debit twelve hundred और टू एक्स तीस हज़ार रुपये, क्योंकि तीस हज़ार हमें किससे मिले, एक्स से। तो ये एंट्री आपकी कंप्लीट होती है forty six number entry. Next entry करते हैं students, forty seven entry, forty seven important entry है, इसमें तीन एंट्री होनी है इसी में ही। यहाँ लिखा है twenty fifth January sold goods to Garima one lakh, allowed her twenty percent trade discount and five percent cash discount. If the payment is made within fifteen days, अगर पंद्रह दिन के अंदर पेमेंट हो जाता है तब डिस्काउंट अप्लाई होगा। She paid one fourth of the amount by cheque on fifth Feb. <coughs> One fourth का पेमेंट वो फाइव फिफ्थ में कर देता है पाँच फेब तक चेक से, और जो सिक्सटी परसेंट है रिमाइंडर अमाउंट का, उसका पेमेंट होता है पंद्रह फेब को कैश में, तो उस पर कोई डिस्काउंट नहीं होगा। तो सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पे वन लाख जो अमाउंट दिया है, इस पे बच्चों जो टीडी है, जो ट्रेड डिस्काउंट दिया है वो ट्वेंटी परसेंट है, और ट्वेंटी परसेंट होता है बीस हज़ार, माइनस करने के बाद अस्सी हज़ार। तो ये एंट्री लिखेंगे आप ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी में। <clears throat> तो सबसे पहले ये एंट्री आप लिख लो यहाँ पर। तो एंट्री हो जाएगी गरिमा डेबिट टू सेल, क्योंकि गरिमा को सेल किया गया तो Garima debit to sale twenty fifth January. इसके बाद क्या है कि फाइव परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा अगर पेमेंट हो जाता है पंद्रह दिन के अंदर अंदर, तो वन फोर्थ का पेमेंट पाँच फेब को हो जाता है। अब इसका करेंगे वन फोर्थ, तो अस्सी हज़ार का जो वन फोर्थ है वो आता है बीस हज़ार रुपये, वन फोर्थ बीस हज़ार, और ये किस में आता है, चेक से। तो इस पर डिस्काउंट कितना लिखा है यहाँ पर, डिस्काउंट है कैश डिस्काउंट फाइव परसेंट।
यानी कि एक हज़ार रुपये डिस्काउंट हो गया। तो बीस हज़ार में से एक हज़ार माइनस करने के बाद उन्नीस हज़ार रुपये, और इसमें क्या लिखेंगे आप, बैंक, तो इस पर डिस्काउंट मिल गया। यानी एंट्री होगी bank account debit, bank account debit में आएंगे बीस हज़ार रुपये, सॉरी बैंक अकाउंट डेबिट में आएगा नाइनटीन थाउजेंड, उन्नीस हज़ार रुपये बैंक अकाउंट डेबिट में आएगा, और डिस्काउंट अकाउंट डेबिट में एक हज़ार, क्योंकि हमने डिस्काउंट दिया भाई तो डिस्काउंट हमारे लिए एक्सपेंसेस है और एक्सपेंसेस डेबिट होता है, तो डिस्काउंट अकाउंट डेबिट एक हज़ार और टू गरिमा बीस हज़ार, क्योंकि गरिमा से कितने रुपए मिलने थे बीस हज़ार, लेकिन मिले कितने चेक से उन्नीस हज़ार, तो एक हज़ार का हो गया डिस्काउंट। बाकी जो अमाउंट बचती है यहाँ पर, जैसे कि ट्वेंटी थाउजेंड तो यहाँ पर आ गया ये, बाकी कितना रह गया साठ हज़ार। तो कहता है जो रिमाइंडर अमाउंट बचा है उसका सिक्सटी परसेंट, यानी कि साठ हज़ार का सिक्सटी परसेंट जो आता है छत्तीस हज़ार, इसका पेमेंट होगा फिफ्टीन फेब को, पंद्रह फेब को इसका पेमेंट होगा, और पेमेंट किस में होगा, कैश में। तो इस पर कोई डिस्काउंट नहीं दिया जाएगा क्योंकि इसका टाइम फिफ्टीन डेज के बाद आता है। तो ये छत्तीस हज़ार रुपये से आप एंट्री कर देंगे यहाँ पर कि cash account debit to Garima छत्तीस हज़ार। तो ये आपकी एंट्री कंप्लीट होती है फोर्टी सेवन और ये इंपॉर्टेंट एंट्री थी आपकी। नेक्स्ट एंट्री, एंट्री नंबर फोर्टी एट, और ये फॉर एग्जांपल लिया है एक ओपनिंग एंट्री का कि ओपनिंग एंट्री क्या होती है। तो देखेंगे यहाँ पे ओपनिंग एंट्री क्या होती है। सबसे पहले बच्चों यहाँ पे लिखा है बैलेंसेस कि following balance appear in the books of first April 2020 को बैलेंसेस लिखे हैं। तो इसमें जो एसेट्स होते हैं, एसेट्स क्या होते हैं, डेबिट। तो आपने लिखा पहले कि cash account debit, bank account debit, stock debit, और डेटर्स थे आपके Ashok debit, Pawan debit, Vivek debit, machinery debit, ये सभी पॉइंट लिख लिए। उसके बाद लाइबिलिटी साइड में लिखा है, लाइबिलिटी क्या होता है, क्रेडिट, तो उसमें लिखा है चमन लाल सेवन थाउजेंड, ओमपाल थर्टीन थाउजेंड और कैपिटल टू लाख। इसके बाद आपको करना क्या है, ये टोटल करना है तीनों का, और ये सभी टोटल करने हैं यहां तक। तो जो भी टोटल ज़्यादा होगा उसमें से कम वाला टोटल माइनस कर देंगे। तो ज़्यादा यहाँ पर ये वाला टोटल है तो इसमें से आप ये टोटल माइनस कर देना। तो बैलेंस अगर डेबिट साइड में बचता है तो उसे कहते हैं गुडविल, और वो कितनी बची है, वो बचती है यहाँ पे थर्टी वन थाउजेंड, ये बच जाता है। अगर मान लीजिए ये साइड ज़्यादा होता डेबिट साइड और क्रेडिट साइड कम होता तो फिर आपका कैपिटल बचता, यानी जो बैलेंसिंग फिगर होता वो कैपिटल होता। तो इस तरीके से आज हमारी कंप्लीट होती है यहाँ पे फोर्टी एट एंट्रीज। थैंक यू बच्चों।